दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 19 अप्रैल यानी कि आज ही के दिन 19 अप्रैल को रिलीज हुई तीन बड़ी फिल्मों के बारे में। पहली फिल्म है जंग, मिथुन चक्रबर्ती और अजय देवगन साहब की ये फिल्म है। ये फिल्म आई थी 19 अप्रैल साल उन्नीस सौ छियानवे को। और दूसरी फिल्म है अनिल कपूर और जूही चावला की बेनाम बादशाह। इसके अलावा हम बात करने वाले हैं ऋतिक रोशन और अमीषा पटेल की फिल्म आप मुझे अच्छे लगने लगे। ये तीनों ही फिल्म 19 अप्रैल को रिलीज हुई थी। तो दोस्तों इन तीनों फिल्मों के बारे में हम बात करेंगे, जानेंगे इनके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। दोस्तों सबसे पहले आप इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ फिल्मों की ऐसी ही जानकारी के लिए चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं जंग फिल्म की। ये फिल्म आई थी 19 अप्रैल साल 1996 को और इस फिल्म में अजय देवगन, मिथुन चक्रबर्ती और रंभा और आदित्य पंचोली अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म के डायरेक्टर थे रामा राव। तकरीबन 5 करोड़ रुपए के बजट में बनी थी ये फिल्म। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 6 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 11 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज साबित हुई थी। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं बेनाम बादशाह की। ये फिल्म आई थी 19 अप्रैल 1991 को। इस फिल्म में अनिल कपूर, जूही चावला, अमरीश पुरी अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म के डायरेक्टर थे के रविशंकर। तकरीबन 2 करोड़ रुपए के बजट में बनी थी ये फिल्म। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 2.5 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 4 करोड़ रुपए की। और ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। चलो दोस्तों अब बात करते हैं आप मुझे अच्छे लगने लगे। फिल्म आई थी 19 अप्रैल साल 2002 में। इस फिल्म में ऋतिक रोशन के साथ अमीषा पटेल अहम किरदार में नजर आई थी और फिल्म के डायरेक्टर थे विक्रम भट्ट। बजट था तकरीबन इस फिल्म का 11 करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने सिर्फ 9.5 करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 20 करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक एक्शन ड्रामा रोमांस से भरपूर फिल्म थी, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हो गई थी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप भी जानना चाहते हैं अपनी पसंद की किसी भी मूवी के बारे में तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा।